हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल तोड़े विल डिसकुस्ट वेट जमेट्री ओफ जिनॉन डाय फ्लॉराइड मॉलेकूल तो जिनॉन की पहले आउटरमोस कोंफिगेशन देख लेते हैं आउटरमोस शेल की 5 5, S2, 5, P, 6, 6 और D-orbital अभी इसका एमटी है ये इसकी ग्राउंड स्टेट है एस, P-orbital और एक्साइटेट ग्राउंड स्टेट में, S-orbital में 2 इलेक्ट्रोन, P-orbital में 6 इलेक्ट्रोन और हाइबर्डाइजेशन जब हम एक्साइटर स्टेट में करेंगे तो एक इलेक्ट्रोन P-orbital का D-orbital में शिफ्ट हो जाएगा और ये दोनों कितमें इंवॉल्व होएंगे हाइबर्डाइजेशन में और इसमें हाइबर्डाइजेशन कौन सी होगी, S-A-orbital है इसमें S-का, P-क 3-orbital इंवॉल्व है और D-का 1, तो S-P-3-D हाइबर्डाइजेशन, हाइबर्डाइजेशन, और इसके साथ क्या लग जाएगा, फ्लोरीन अब इसके साथ क्या जाएबर्डाइजेशन, हाइबर्डाइजेशन होगी, S-P-3-D हाइबर्डाइजेशन, शेप है इसके साथ क्या जाएबर्डाइजेशन, यह एक्जिल पुजीशन पे लगेंगे, फ्लोरीन एटम, और 3 इसमें लोन पे रहें, S-orbital, P-orbital में 2, यह ल जिनोन, डाइ, फ्लोराइट, जिनोन, डाइ, फ्लोराइट हो गया, इसकी शेप हो गई, अब जिमेट्री देखते हैं कि इसकी जिमेट्री क्या होनी चाहिए, इसकी मालब लीनियर स्ट्रॉक्चर होगा, क्योंकि जो लोन पे रहें, एक्जल पुजीशन पे तो F है, फ्लोरीन, तो इसकी जिए लीनियर स्ट्रॉक्चर, वेस्पर थ्योरी के रिकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, कि जो रिपल्शन है वो मिनिमम हो जाए, और जो स्टेविल्टी है वो मैक्सिमम हो जाए, इसलिए हमें जो lone pair, bond pair, repulsion, stability है उसका ध्यान रखना है इसमें जो lone pair, lone pair repulsion है वो ज़्यादा होगी और bond pair, lone pair repulsion कम उससे कम क्या होगी? bond pair, bond pair repulsion तो यह geometric है इसकी linear geometric होगी respiratory के according, lone pair, lone pair repulsion is greater than lone pair, bond pair repulsion then bond pair, bond pair repulsion Okay, thank you